अस्सलाम वालेकुम वेलकम है आप सभी के इस नई वीडियो में। तो यहाँ पे pharmacy_council_of_india की तरफ से एक बहुत बड़ा अपडेट निकल कर आ रहा है सारे pharmacy के कैंडिडेट्स के लिए, चाहे जो pharmacy कर रहे हैं डी फार्म बी फार्म, या जो इस साल pharmacy में जाने वाले हैं, जो या जो अगले साल pharmacy के लिए जो है वो प्रिपेयर करेंगे, उन सारे कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सर्कुलर पीसीआई की तरफ से आया है। मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा, पूरा सर्कुलर में समझाऊंगा किन कैंडिडेट्स के लिए क्या कुछ इसमें अपडेट किए गए हैं, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, आपको पता है कि मैंने आपको जो है वो पिछले साल ही बोले थे कि जो बी फार्म या डी फार्म में जो है वो इस बार काफ़ी बड़ी चेंज होने जा रही है। शायद पीसीआई जो है वो Exit Exam यहाँ पे रखेगा, उसमें फिर ये डी फार्म के लिए रखेगा या बी फार्म के लिए रखेगा, मैंने आपको पहले ही वो बोल के रखा था। और पीसीआई, पीसीआई की तरफ से इसके रिगार्डिंग जो है वो बात आ रही थी, लेकिन कोई ऑफिशियल सर्कुलर जो है वो वहाँ पे नहीं आया था। तो आज इन्होंने यहाँ पे एक ऑफिशियल सर्कुलर निकाला है Exit Exam के लिए। Exit Exam भी मैं आपको समझाऊंगा क्या कुछ होता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है हर pharmacy कैंडिडेट के लिए। तो ऑफिशियल सर्कुलर इन्होंने यहाँ पे आज अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर दिया। इसमें डेट भी आप देख सकते हैं, छह फरवरी की इसमें डेट है। सर्कुलर जो है वो आज वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप वहां से जाके जो है वो वेबसाइट पे जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, अच्छी तरह से खुद भी पढ़ सकते हैं। पाँच छः पेजेस का ये सर्कुलर है। इसमें जो Exit Exam, देखिए Exit Exam क्या है कि जिन कैंडिडेट्स को pharmacy के बाद pharmacy_council_of_india पीसीआई की तरफ से लाइसेंस के लिए अप्लाई करना होता है, मतलब पीसीआई से जो लाइसेंस मिलती है pharmacy के बाद, उसके लिए यहाँ पे जब पहले जो आपको पता है कि मेडिकल असिस्टेंट जो जम्मू कश्मीर में कोर्स होता है, डिप्लोमा कोर्स एक होता है, वो कैंडिडेट्स भी जो है वो पीसीआई में अप्लाई करते थे लाइसेंस के लिए, उनको भी मिलता था। लेकिन 2019 के 2020 से वो लाइसेंस उनको जो है वो सस्पेंड किए गए, उनको जो वो फिर मेडिकल असिस्टेंट वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनको जो फार्मासिस्ट की पोस्ट है उसके लिए भी एलिजिबल उनको नहीं रखा। इसके बारे में भी 2022 में एक सर्कुलर आया था जो मैंने आपको उसी दिन समझा दिया था। तो फिर उनकी लाइसेंस भी वहां पे सीज होगी, दो साल पहले उनकी लाइसेंस सीज हुई, उनको फिर लाइसेंस वगैरह नहीं देते थे, लेकिन उससे पहले उनको भी लाइसेंस वहां पे मिलती थी। लेकिन इस बार इन्होंने जो है वो डी फार्म में भी एक बहुत बड़ी चेंज लाई कि जो कैंडिडेट्स डी फार्म करने मतलब diploma_in_pharmacy के बाद पीसीआई से अगर वो लाइसेंस के लिए अप्लाई करेंगे, उनको भी यहाँ पे एक एग्जाम देना पड़ेगा। जब आपका डी फार्म दो साल का कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको जो है वो पीसीआई में जो है वो रजिस्ट्रेशन करनी पड़ती थी, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको पीसीआई से जो है वो लाइसेंस मिलती थी, देन उसके बाद आप अपना मेडिकल स्टोर वगैरह ईजिली खोल सकते थे। लेकिन अब यहाँ पे जो है वो डी फार्म, डी फार्म जो करेंगे कैंडिडेट्स, उनको यहाँ पे Exit Exam देना पड़ेगा। ये सिर्फ और सिर्फ इन्होंने फिलहाल डी pharmacy के लिए रखा है। अब किन कैंडिडेट्स को होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल ये सिर्फ और सिर्फ डी pharmacy के लिए, बी फार्म के लिए या बिल्कुल भी नहीं है, ये डिप्लोमा वालों के लिए। और उन डिप्लोमा वालों के लिए जिनका सेशन 2022 के ऑनवर्ड्स है, यानी कि जिनका एडमिशन 2022 में हुआ है या 2023 में इस साल उनका एडमिशन होगा, उन्हीं कैंडिडेट्स को यहाँ पे Exit Exam देना पड़ेगा। जिस इसमें अगर 2021 वाले डी फार्म वाले कैंडिडेट्स हैं या 2020 वाले डी फार्म वाले कैंडिडेट्स हैं, उनको यहाँ पे कोई भी Exit Exam देना नहीं पड़ेगा। नीचे अगर यहाँ पे आप सर्कुलर देख लोगे, इसमें यहाँ पे आपको पूरा जो वो देखने को मिलेगा। थर्टी एट्थ एग्जीक्यूटिव मीटिंग जो थी वो 28 जनवरी 2023 को वहाँ पे जो वो हेल्ड हो गई थी। उसमें यहाँ पे फिर Exit Exam इन्होंने यहाँ पे उसका बिल जो है वो पास कर दिया। और जो भी pharmacy डी फार्म के बाद जो है वो पीसीआई की तरफ से लाइसेंस के लिए अप्लाई करेंगे, उनको यहाँ पे जो है वो Exit Exam देना पड़ेगा। उसके बाद ही वो फार्मासिस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे, उसके बाद ही वो अपना मेडिकल स्टोर वगैरह जो कुछ भी होगा वो यहाँ पे खोल सकते हैं। लेकिन बी फार्मा वाले जो कैंडिडेट्स हैं, चाहे वो 2022।
के बैच कैंडिडेट्स हों या 2023 में उनका एडमिशन होने जा रहा है या उससे पुराने किसी भी बैच में, फिलहाल उनके लिए कोई भी सर्कुलर यहाँ पे नहीं आया है, उनके लिए कोई भी यहाँ पे एग्जाम वगैरह नहीं देना पड़ेगा। वो अपनी डिग्री कंप्लीट करने के बाद पीसीआई में जो वो लाइसेंस के लिए अप्लाई करेंगे, उनको वहाँ पे लाइसेंस ईजिली मिल जाएगी, कोई भी एग्जाम यहाँ पे देना नहीं पड़ेगा। लेकिन जो डी फार्मा वाले कैंडिडेट्स हैं जिनका एडमिशन जो है वो दो हज़ार बाईस तेईस साल दो हज़ार बाईस तेईस में हुआ है, यानी कि 2022 के ऑनवर्ड जिन जितने भी डी फार्म के एडमिशन होंगे उनको यहाँ पे Exit Exam देना पड़ेगा। इसका ऑफिशियल सर्कुलर यहाँ पे जो है वो आउट हो गया। इसलिए जो भी कैंडिडेट्स डी फार्म करने वाले हैं उनको यहाँ पे इस बात का पूरा ख्याल रख लेना है कि अगर आपको जो है वो लाइसेंस के लिए अप्लाई करना है तो आपको जो है वो फिर आगे चल के उसका एग्जाम भी देना पड़ेगा, उसके बाद ही आप यहाँ पे लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एग्जाम में भी कुछ यहाँ पे इन्होंने अपडेट्स दिए हैं, वो मैं यहाँ पे आपको समझाऊंगा। तो देखिए यहाँ पे पीसीआई की तरफ से एक कमेटी जो है वो बनाई जाएगी, प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटी जो होगी वो यहाँ पे आपका Exit Exam जो है वो कंडक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है वो तीन पेपर आपको देने पड़ेंगे, जिसमें आपका सब्जेक्ट क्या क्या रहने वाला है वो यहाँ पे आप देख लीजिए। इसमें आपका फार्मास्यूटिक्स रहने वाला है, फार्माकोलॉजी रहने वाली है, फार्माकोग्नोसी रहने वाली है, उसके बाद फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री रहने वाली है, बायोकेमिस्ट्री रहने वाली है, हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल pharmacy रहने वाली है, उसके बाद फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस और उसके साथ साथ ड्रग स्टोर मैनेजमेंट, ये आठ सब्जेक्ट्स आपको रहने वाले हैं। इनमें आपको जो है वो तीन पेपर्स देने पड़ेंगे और हर पेपर के लिए यहाँ पे आपको जो है वो तीन घंटे का टाइम दिया जाएगा और जो पेपर आपका रहने वाला है वो मल्टीपल चॉइस मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप ही आपका पेपर रहने वाला है। तीन पेपर्स आपको देने पड़ेंगे आठ सब्जेक्ट्स के। इसमें आपको कम से कम फिफ्टी परसेंट स्कोर होना चाहिए हर सब्जेक्ट में, मतलब कि जितने भी मतलब तीन पेपर्स आप दोगे हर पेपर में आपका जो है वो फिफ्टी परसेंट पास है। अगर आपका फिफ्टी परसेंट किसी सब्जेक्ट में है तो वो आपका पास है। अगर फिफ्टी के बिलो आपका कोई भी एक तीन पेपर्स में से कोई भी एक पेपर रिपेयर आता है या मतलब क्वालिफाई नहीं होता है तो आपका जो है वो पूरा का पूरा मतलब फेल माना जाएगा। Then उसके बाद आप अगले साल अप्लाई करना पड़ेगा। लेकिन इसमें यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि आपको तीनों पेपर जो है वो एक ही साल में क्वालिफाई करने पड़ेंगे। ऐसा नहीं कि एक पेपर आप एक साल में करोगे, दूसरा पेपर दूसरे साल में करोगे, तीसरा पेपर तीसरे साल में करोगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको जो तीनों पेपर जो है वो एक ही साल में जो है वो क्वालिफाई करने पड़ेंगे, उसके बाद ही आपको लाइसेंस मिलेगी। अगर अगर फॉर एग्जाम्पल किसी को एक साल में जो वो तीन पेपर एट ए टाइम नहीं पास हुए, वो दूसरे अटेम्प्ट में कर सकता है, तीसरे अटेम्प्ट में कर सकता है, चौथे अटेम्प्ट में कर सकता है। इसमें आप मल्टीपल अटेम्प्ट दे दोगे, लेकिन इसमें आपको जो है एक ही बार जो है वो तीन के तीन पेपर्स क्वालिफाई करने पड़ेंगे, उसके बाद आपको जो है वो पीसीआई से लाइसेंस जो है वो अप्रूव कर दी जाएगी। इसमें जो है वो आपको फिफ्टी परसेंट जो है वो मिनिमम मार्क्स होने चाहिए, कम से कम पचास परसेंट आपका जो है वो क्वालिफाइंग मार्क्स है, जिसके फिफ्टी या फिफ्टी के अबो है उसी का यहाँ पे क्वालिफाई माना जाएगा। और तीनों पेपर जो है वो आपको एक ही साल में क्वालिफाई करने होंगे। उसके साथ साथ अगर आपका फेल आ जाता है किसी पेपर में तो आप अगले साल मल्टीपल अटेम्प्ट दे सकते हैं, उसमें कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं है। उसके साथ जब आ, मतलब कि किसी कैंडिडेट का जो भी डी फॉर्म वाला कैंडिडेट जब उसका फिफ्टी परसेंट हर सब्जेक्ट में होगा, यानी कि तीनों पेपर्स पास होंगे, उसके बाद पीसीआई की तरफ से उसके जो लाइसेंस होगी वो इशू कर दी जाएगी। उसके बाद वो अपना मेडिकल स्टोर या किसी भी आगे चल के कोई भी बिजनेस उसका मेडिसिन के रिगार्डिंग करना होगा वो ईजिली उसमें कर सकता है। तो ये था ऑफिशियल सर्कुलर Exit Exam के लिए जो आज पीसीआई की तरफ से रिलीज कर दिया गया है। ये मैंने आपको डिटेल में समझा दिया। इसमें आपका एक और कंफ्यूजन होगा कि 2022 वाले कौन से कैंडिडेट्स, देखिए जिनका एडमिशन 2022 या 2023 में होगा या आगे चल के जिस भी साल में होगा, 2022 के ऑनवर्ड्स यानी कि 2022 के बाद जो भी एडमिशन होंगे उनका Exit Exam होगा। उससे पहले जो एडमिशन हुए हैं डी फार्म के, चाहे 2021 के हों 2020 के हों, उनको Exit Exam यहाँ पे देना नहीं है। बाकी बी pharmacy वालों का कोई भी Exit Exam फिलहाल नहीं है। अगर आगे चल के इन्होंने बी pharmacy का भी Exit Exam रखा तो उसमें भी जो है यहाँ पे 2022 या 23 के एडमिशन्स को ही माना जाएगा, लेकिन उससे पहले जो कैंडिडेट्स बी pharmacy कर रहे हैं पिछले बैचेस के, उनको कोई भी एग्जाम फिलहाल देना नहीं पड़ेगा। वैसे बी फार्मा वाले कैंडिडेट्स को एग्जाम नहीं देना पड़ेगा Exit Exam, फिलहाल जो है डी फार्मा वालों के लिए रखा रखा गया है। मे भी आगे चल के कुछ इसमें अपडेट हो जाएगा, वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन फिलहाल का जो अपडेट था, जो ऑफिशियल सर्कुलर था, वो मैंने आपको डिटेल में समझा, पूरा सब कुछ मैंने आपको समझा दिया। इसके रिगार्डिंग कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट होगा comment सेक्शन में बता सकते हैं।